नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS Bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। आपको याद होगा कुछ महीनों पहले की ही बात है, मालदीव में mohamed muizzu India आउट का नारा लगाकर सत्ता में आ गए थे। शपथ लेते ही मालदीव में तैनात भारतीय सैनिकों को तुरंत देश को छोड़ने का आदेश तक सुना दिया था। अगले ही पल भारत को दुश्मन मानने वाले चीन की शरण में भी चले गए थे। भारत समझौता रहा लेकिन वो नहीं माने। उन्हें लगा कि सब कुछ वो चीन की मदद से कर लेंगे, लेकिन अब नजारा जरा बदल गया है। अब ऐसा क्या हुआ कि वही मुइज्जू बार-बार भारत के चक्कर काट रहे हैं। अब चीन की बातें करना भी उन्हें पसंद नहीं है। पांच दिन के दौरे पर एक बार फिर वो नई दिल्ली में हैं। ऐसे में कई सवाल उठ रहे हैं, जैसे कि क्या चीन से जो उम्मीद वो लगाए बैठे थे वो टूट गई है या फिर जयशंकर की कूटनीति कामयाब रही। आखिर India आउट का नारा देने वाले मुइज्जू बार-बार भारत क्यों आ रहे हैं? मालदीव में ऐसा क्या हुआ कि बार-बार उनको यहां आना पड़ रहा है? इन सारे सवालों के जवाब हम आपको देंगे इस रिपोर्ट में। मालदीव और भारत के रिश्ते पिछले दिनों तल्खियों भरे रहे, लेकिन अब इन रिश्तों की खटास दूर करने की पहल होती दिख रही है। दरअसल मालदीव के राष्ट्रपति mohamed muizzu इस वक्त भारत यात्रा पर हैं। मालदीव के राष्ट्रपति mohamed muizzu भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात कर चुके हैं। आज राष्ट्रपति mohamed muizzu पीएम मोदी से मिले। इस मुलाकात में पिछली कड़वी बातों को भुलाकर आगे बढ़ने की कोशिश रही। मालदीव के राष्ट्रपति mohamed muizzu ने भारत पहुंचने पर कहा कि उनका देश भारत की सुरक्षा को कमजोर करने में कोई काम नहीं करेगा और नई दिल्ली को एक कीमती साझेदार और दोस्त मानता है और रक्षा सहित कई क्षेत्रों में सहयोग हमेशा करेगा। खास बात यह है कि मुइज्जू इससे पहले इसी साल जुलाई महीने में भी भारत दौरे पर थे। इस तरह चार महीने में वो दूसरी बार भारत आए। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि India आउट का नारा देने वाले मुइज्जू बार-बार भारत क्यों आ रहे हैं? मालदीव में ऐसा क्या हुआ कि उन्हें बार-बार भारत आना पड़ रहा है? तो चलिए हम बताते हैं कि आखिर मुइज्जू के सुर कैसे बदल गए। मालदीव में सरकार बनते ही उन्होंने कहा था भारत को अपने सैनिकों को तुरंत वापस बुलाना होगा। फिर वो चीन तुर्की की ओर भागे, जिससे भारत काफी नाराज हुआ था। लेकिन जब चीन से कोई मदद मिलती नजर नहीं आई तो कहने लगे कि भारत के साथ मालदीव के खास रिश्ते हैं, ये दो पक्षीय संबंध हैं और इसका किसी और देश से मतलब नहीं। पीएम मोदी पर टिप्पणी करने वाले मंत्रियों को सस्पेंड किया गया। फिर मालदीव के कर्ज भुगतान को आसान बनाने के लिए भारत को धन्यवाद कहना पड़ा। आप कह रहे हैं कि भारत में हमें काफी उम्मीद है।
अब मालदीव की आधिकारिक वेबसाइट में मुइज्जू की नई दिल्ली यात्रा पर एक विशेष पेज भी बनाया गया है। कूटनीतिक मामलों के जानकार बताते हैं कि मुइज्जू को समझ आ चुका है कि मालदीव भारत पर कितना निर्भर है। चीन, तुर्की या कोई और मुल्क ये निर्भरता पूरी नहीं कर सकता। उसको भोजन, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और इलाज के लिए भारत की जरूरत पड़ेगी ही। चीन बार बार वादा तो करता है कि मदद करेगा, लेकिन आज तक एक फूटी कौड़ी भी नहीं दी है। विदेश मंत्री एस जयशंकर इसे अच्छी तरीके से समझते हैं और मुइज्जू को भी इसे समझा चुके हैं। कुछ दिनों पहले जब एस जयशंकर मालदीव गए थे, तब उन्होंने कहा था कि मालदीव हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी की आधारशिलाओं में से एक है। मालदीव इसमें सबसे आगे है। देखा जाए तो जो देश पहले भारत का अपमान कर चुका है उससे रिश्ते बेहतर तो हो सकते हैं, मगर अच्छे रहे जरूरी नहीं। ये सिर्फ राजनीतिक रूप से जरूरी यात्रा है और कुछ भी नहीं। असल में भारत पहले ही मालदीव को एक बिलियन डॉलर से ज्यादा की आर्थिक मदद कर चुका है। वो मदद वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और दूसरे विकास कामों के लिए थी, लेकिन अभी भी मालदीव पर संकट खत्म नहीं हुआ है। उसकी आर्थिक हालत काफी पतली चल रही है, इस वजह से उसे और भी मदद की आस है और इसीलिए भारत आने की दरकार मुइज्जू को पड़ जाती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.